दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक पोएम को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है वर्च्यू। इस पोएम को लिखा था एक English metaphysical poet George Herbert ने। देखिए, वर्च्यू का लिटरल मीनिंग होता है अ गुड क्वालिटी या फिर अ गुड हैबिट, एक अच्छी हैबिट, हिंदी में सद्गुण। बहुत छोटी सी पोएम है, चार स्टैंजा की पोएम है, मैं शुरू करता हूँ। ये कहते हैं कि स्वीट डे, दिन के लिए कह रहे हैं, कह रहे हैं कि दिन कितना स्वीट है, so cool, so calm, so bright, कितना ठंडा, कितना शांत और कितना चमकदार दिन है। The bridal of the earth and sky, ऐसा लगता है ये दिन दुल्हन है, किसकी? पृथ्वी की और आसमान की, अर्थ और स्काई की। लेकिन एक ओस की बूंद, the due, due यहाँ पर ड्यू का मतलब है ओस की बूंद, शैल वीप जो रोती है, दाई फॉल टू नाइट, कि आज वापस रात आएगी और ये दिन खत्म हो जाएगा। फॉर दाउ मस्ट डाई, और तुम्हारा अंत हो जाएगा। जिस दिन के लिए ये तारीफ कर रहे थे कि दिन इतना खूबसूरत है, उसका अंत हो जाएगा। आगे वो बोलते हैं कि स्वीट रोज, कि रोज भी बड़ा स्वीट होता है, गुलाब का फूल वो भी बड़ा स्वीट होता है। Whose hue angry and brave, जिसका कलर ऐसा लगता है जैसे बहुत, जैसे लाल कलर जो होता है ना रोज का, वो ऐसा लगता है जैसे एंग्री भी है और शूरता का भी प्रतीक है। उसका रेड कलर, वो जो रेड कलर होता है वो गुस्से का भी प्रतीक होता है और शूरता का भी, ब्रेवरी का भी। Bids the rash gazer wipe his eye, जो इसको घूर के देखता है ना लाल कलर के फूल को, रैश गेजर का मतलब घूर के देखने वाला, गेज मतलब देखना, उसको भी एक बार के लिए अपनी आंख को मसलना पड़ता है। वाइप his आई का मतलब अपनी आंख को मसलना पड़ता है इसको देखते हुए। लेकिन उस फूल को भी यहां पर पोएट बोलते हैं thy root is ever in its grave, कि तुम्हारी जो जड़ होती है ना वो हमेशा धरती के अंदर होती है। ग्रेव का मतलब कब्र होता है, कब्र की तरह धरती के अंदर होती है। एंड दाउ मस्ट डाई, और तुम्हें भी एक दिन मरना पड़ेगा। स्वीट रोज के फूल, तुम्हें भी एक दिन मरना होगा। आगे पोएट बोलते हैं तीसरे स्टेंजा में स्वीट स्प्रिंग, कि स्प्रिंग के सीजन तुम भी बड़े स्वीट हो, full of sweet days and roses, ये कितने स्वीट डेज होते हैं तुम्हारे, गुलाब के फूल खिलते हैं। A box where sweets compacted lie, ऐसा लगता है ये स्प्रिंग का सीजन जो है एक बॉक्स की तरह है जहां पर मिठास, दुनिया भर की मिठास को भर कर रखा गया है। लेकिन यहां पर पोएट बोलते हैं माय म्यूजिक शोज ये have your closes, ये मेरी जो कविता है, my music का मतलब मेरी जो कविता है जो मैं लिख रहा हूँ, ये, ये, ये दर्शाती है, ये, ये दिखाती है, शोज ये का मतलब ये दिखाती है कि तुम्हारा भी अंत है। एंड ऑल मस्ट डाई, कि एक दिन सबको मरना है, सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। Only a sweet and virtuous soul, लेकिन एक चीज़ जो कभी ख़त्म नहीं होगी, only a sweet and virtuous soul, वो है वर्चुअस सोल, एक अच्छी आत्मा जिसने हमेशा अच्छे काम किए हों। स्वीट और वर्चुअस सोल वो कभी ख़त्म नहीं होगी। जैसा महात्मा गांधी का कहना था कि मैं तो ख़त्म हो जाऊंगा लेकिन मेरे विचार लोगों में हमेशा जिंदा रहेंगे। Like seasoned timber never gives, जैसे एक लकड़ी होती है, सीजन टिम्बर का मतलब एक लकड़ी होती है जो कभी गिव अप नहीं करती। ये टिम्बर की लकड़ी वक्त के साथ साथ बहुत टाइट हो जाती है, बहुत कड़ी हो जाती है, जो आसानी से नहीं टूटती वक्त के साथ साथ, जिसने काफ़ी सारे सीजन देखे होते हैं। But though the whole world turn to coal, कि चाहे पूरी दुनिया कोयला तक बन जाए, then chiefly lives, वो हमेशा जिंदा रहती है। वर्चुअस सोल सीजन टिम्बर लकड़ी की तरह होती है, चाहे सब कुछ खत्म हो जाए, पूरी दुनिया कोयला बन जाए, लेकिन फिर भी वो जिंदा रहती है। यहीं पर ये पोएम खत्म होती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।